स्वागत है आप सभी का Fasotila Fantila में। आज हम बनाएँगे कच्ची हल्दी का अचार जो सर्दियों में मिलती है और इसमें जो गुणकारी तत्व होते हैं वो हल्दी पाउडर से ज़्यादा होते हैं। इसमें पाए जाने वाले लिपोपॉलीसेकेराइड तत्व हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है और इसमें जो करक्यूमिनाइड्स और वोलाटाइल ऑयल पाया जाता है वो कैंसर से लड़ने तक की ताकत देता है। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है हल्दी। तो चलिए इसका अचार हम दो प्रकार से बनाएँगे। एक तो हम इस तरह से किसके बनाएँगे, कद्दूकस करके, और दूसरा जो हम बनाएँगे वो हल्दी को कट करके बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम किस कर बनाना। तो सबसे पहले हल्दी को इस तरह से हम चाकू की सहायता से स्क्रैच करके इसके सारे छिलके उतार लेते हैं और फिर इसे हम कद्दूकस कर लेते हैं। कद्दूकस करने के बाद हम इसे अलग रख लेंगे। ये हमने अलग रखा और अब हम गरम करेंगे हंड्रेड एम एल ऑयल। इसको गरम कर लेते हैं पहले अच्छी तरह से, धुआँ निकलने लगा और अब इसे हम ठंडा करते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। एक चम्मच हम डालते हैं। ठंडा हो चुका प्रॉपरली, अभी थोड़ा ठंडा नहीं हुआ है तो देखिए इसके छींटे थोड़ा निकल रहे हैं, तो इसे मैंने हल्दी के ऊपर ही रख लिया ताकि अगर निकलता भी है इसका एक दो ड्रॉप इधर उधर जाता है तो हल्दी पे ही पड़े। और इस तरह चला कर के ठंडा कर लेते हैं। इस तरह से इसका फ्लेवर पूरे ऑयल में अच्छे से हो जाता है। अब हमें मसाला तैयार करना है। यहाँ लिया मैंने तीन चम्मच राई पाउडर, आठ दस कली लहसुन, दो चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच मेथी पिसी हुई, और यहाँ पर है सौंफ और जीरा का पाउडर, आधा चम्मच हींग और तीन चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। वैसे यहाँ पर मैंने तीन चम्मच ही लिया है और लिया है पीली सरसों का पाउडर। और ये मसाला पाउडर जो है वो मिक्स कर रहे हैं। और किस प्रकार से हमें खड़े मसालों को भून कर पीसना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक इसकी डाली हुई है। अब यहाँ पर हम इसमें तीन चम्मच सरसों का तेल मिलाएँगे जो कि गरम करके ठंडा किया हुआ है। इस तरह से हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करते जा रहे हैं और देखिए कितना बढ़िया इसका मसाला तैयार हो गया है। ये थोड़ा गीला सा मसाला बनेगा, बहुत ही सूखा नहीं रहेगा ये मसाला। और आपका रेडी हो गया मसाला। अब हमें इसे मिलाना है हमारे जो हमने कद्दूकस करके रखी थी इस प्रकार से हल्दी में। तो यहाँ पर पूरा एक कटोरी है मसाला। जो हल्दी ली थी वो ढाई सौ ग्राम हल्दी थी और अगर आप कटोरी से मेजर करें तो यह डेढ़ कटोरी के लगभग है कद्दूकस करने के बाद। तो सारा मसाला हम इसमें मिला देते हैं।
और इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पर खटाई के लिए हम ले रहे हैं आंवले का किस, जो सुखा कर रखा हुआ है मैंने। तो यहाँ पर आधा कटोरी आंवले का किस डाल रहे हैं, यहाँ पर अमचूर नहीं डालेंगे। हल्दी के साथ में अमचूर का यूज़ ना करें तो बेटर होता है। तो हम इसे डाल देते हैं इसमें और मिक्स करते हैं। हल्दी की इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी को बनाए रखता है, जो सर्दी जुकाम नहीं होने देता। और अब हम डाल देंगे ऑयल जो हमने गर्म करके ठंडा करके रखा हुआ था और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स बहुत ही अच्छी तरह से करना है। यहाँ पर जितना भी आंवला है, ये जो हमें अभी सफ़ेद सफ़ेद दिखाई दे रहा है, ये पूरा मिक्स हो जाना चाहिए। कच्ची हल्दी जो होती है वो हल्दी पाउडर से ज़्यादा गुणकारी होती है। तो देखिए मिक्स करते जाते हैं हम इसे इस तरह से। अभी हमारा थोड़ा थोड़ा इसमें आंवला पाउडर दिखाई दे रहा है अलग से, देखिए। तो हमें इसे और मिक्स करना है। ये बिल्कुल भी इस तरह से सफ़ेद दिखना नहीं चाहिए। तो मिक्स करते हैं। अब देखिए ये पूरी तरह से हमारा मिक्स हो गया है, एक भी हमें आंवला अलग से नहीं दिख रहा है। मसाला और जो कच्ची हल्दी किसकी थी हमने वो और ऑयल सब एक दूसरे मिक्स है। बिल्कुल ज़्यादा ऑयल इसमें नहीं दिखता है, बाहर से बिल्कुल भी नहीं दिखाई देगा ऑयल, और ये हमारा ख़राब भी नहीं होती है हल्दी का अचार। अब हम इसे रख देंगे ढक करके धूप में। इस तरह से जाली ढक करके रखें जिससे धूप हमारी इससे होकर हल्दी पे पड़े। इसे एक दो बार चला देते हैं और मिनिमम हम इसे टू डेज़ के लिए और मैक्सिमम इसे फोर डेज़ के लिए धूप में रख देते हैं। देखिए इस तरह हमारे अब चार दिन होने वाले हैं, हम चार बार चला चुके हैं। देखिए इसको कितना बढ़िया हमारा रेडी हो गया है हल्दी का अचार। बच्चे, बड़े, बुज़ुर्गों सभी के लिए ये बहुत ही हेल्दी है। और सर्दियों में जब हम आम और नींबू के अचार को अवॉइड करते हैं तब भी आप इस अचार के साथ में खाने का आनंद उठा सकते हैं। चलिए अब हम शुरू करते हैं बनाना दूसरे तरह से कट करके अचार। यहाँ भी 250 ग्राम ही हल्दी ली है, एक पतीली में डाल करके इसमें थोड़ा पानी डालेंगे एक ग्लास के लगभग, और इसे गैस पर चढ़ाएंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है और पाँच से दस मिनट तक इसे बॉईल करना है। पाँच से दस मिनट हो गए और इसे स्टेनर में डाल के स्टेन कर लेंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे। देखिए ये कुछ इस तरह से दिखाई देती है। जब ये ठंडा हो जाती है तब इसे हम इसके छिलके उतार लेते हैं चाकू से खुरच करके और छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं।
अब हमें यहाँ पर मसाला मिलाना है। सेम उसी तरह से एक कटोरी मसाला लिया है और अगर कट करके अमाउंट इसका देखें हल्दी का तो ये लगभग डेढ़ कटोरी है। तो मिक्स कर देते हैं और अब हमें सरसों का तेल डालना है, जो कि गर्म करके हमने ठंडा करके रखा था और ऑयल को इसमें डाल करके हल्दी और मसाले के साथ में अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। मिलते हैं हम अगली रेसिपी के साथ।